पिछले दो पार्ट में हम लोग जो Forestry की बेसिक स्ट्रक्चर है, जिसमें एक आता है अपना फॉरेस्ट और उसके टाइप, जो इंट्रोडक्टरी पार्ट था, Forestry और उसके जो डिफरेंट बेसिस है उसके ऊपर क्लासिफिकेशन है, Silviculture है उससे रिलेटेड जो अपनी टर्मिनोलॉजी है, और फॉरेस्ट और जो अपने ट्रीज होते हैं इनके क्या जो बेनिफिट्स हैं टेंजिबल इंटेंजिबल, उस वाले पार्ट को देख चुके थे। उसका एक लास्ट पार्ट है हिस्ट्री वाला पार्ट, Forestry की जो थ्रो ages जो है एंशिएंट मिडिल मॉडर्न, उसका जो पार्ट है। इससे IFS में अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन स्टेटों में बहुत पूछे गए हैं, तो इसे देख लेते हैं। पॉसिबिलिटी है कि कभी IFS में ये आ जाए। अब जो अपनी हिस्ट्री है IAS की, ये IFS वाली Forestry की जो हिस्ट्री है, उसमें दो टाइप से क्वेश्चन आते हैं। एक में आपसे सीधा पूछ लिया गया कि आप जो Forestry की हिस्ट्री है वो किस हिसाब से फॉरेस्ट सेक्टर डेवलप हुआ है, तो आप उसे आसानी से, जैसे हम लोग नॉर्मल वे में पढ़ते हैं एंशिएंट इंडिया, मिडिवल इंडिया और मॉडर्न, तो आप इसी टाइप से कर सकते हैं कि एंशिएंट वाला पार्ट लिख दोगे आप, एक मिडिल वाला है और मॉडर्न है, उसे आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो या तीन पार्ट में डिवाइड कर दो कि ये जो कंपनी रूल है उसके अंदर क्या हुआ, फिर जब क्राउन रूल आया उसके पार्ट, उसके ड्यूरेशन में क्या हुआ, और जब देश इंडिपेंडेंट हो गया तब क्या हुआ। तो इस टाइप से आप इंडिया के जो फॉरेस्ट सेक्टर का जो डेवलपमेंट है उसे फाइव पार्ट में स्टडी कर सकते हो। क्योंकि कुछ क्वेश्चन है, जैसे उन्होंने सीधा पूछ लिया कि इंडिया की जो हिस्ट्री है Forestry की उसे आप फाइव पार्ट में एक्सप्लेन करिए, तो आप इस हिसाब से कुछ अपन पार्ट बना सकते हैं। ऐसा कोई रूल नहीं है जिसमें क्लासीफाई किया गया हो कि यही पार्ट है। कई बार उन्होंने ये बोला कि जो अपना मॉडर्न डेवलपमेंट है Forestry का उसको लिखिए, तो आप ऐसे तीन में डिवाइड कर सकते हो। शायद जम्मू कश्मीर का पेपर था, उन्होंने ये बोला था कि जो कॉलोनियल, कॉलोनियल या जो मॉडर्न जो Forestry का डेवलपमेंट हुआ है फॉरेस्ट सेक्टर का, उसे पांच पार्ट में करो। तो अब इसी को अगर आपको पांच पार्ट में करना हो तो कैसे करें? तो फिर वही है कि अपना स्टार्टिंग में जब हम लोग कुछ पिलर पढ़ेंगे, जैसे जो कंपनी रूल के अंदर आता है अपना 1806, उससे लेकर के हम लोग ले सकते हैं एटीन, अ, 1864 तक का, जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट स्टेबलाइज हुआ उससे पहले का पीरियड कुछ इस टाइप से मान लो। मैनुअली अपने को अपनी तरफ से बना के चलना है। दूसरा पार्ट हम ले सकते हैं यहाँ से फर्स्ट वर्ल्ड वार तक का एरिया ले लो, या फिर जब फर्स्ट अपनी फॉरेस्ट पॉलिसी आई है 1894 में, वहाँ तक का पार्ट ले लो। इस फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी से आप 1947 तक का एक तीसरा हिस्सा बांट लो और 47 से बाद का। तो कुछ इस हिसाब से हम लोग हिस्ट्री के डिफरेंट छोटे छोटे पॉइंट पढ़ने वाले हैं अभी, तो आप ऐसे कुछ बांट सकते हो। कुछ एग्जाम में ये पूछा गया है कि देश आज़ाद हो जाता है 1947, 47 से लेकर करंट तक जो Forestry सेक्टर है उसका जो फाइव ईयर प्लान्स है उनके ड्यूरेशन में किस टाइप से इसका डेवलपमेंट हुआ है उसको आप लिखिए। अब अगर वो सीधा पूछ लिया तो आप उसमें फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ दोनों सेक्टर में जो भी डेवलपमेंट हुआ है उन्हें आप लेकर के सीधे चल सकते हैं। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो सीधे पूछते हैं कि नहीं वाइल्ड लाइफ सेक्टर में क्या डेवलपमेंट हुआ है through planning, through five year plans, आप उसको एनलिस्ट करिए। तो इस टाइप से क्वेश्चन का आया हुआ है। हम लोगों के पास चारा क्या है कि हम लोग एक बेसिक स्ट्रक्चर देखते जाएँगे, यानी कि कुछ बीच बीच में छोटे छोटे से फुडर्स हैं उन्हें देखते जाएँगे। आपको पता है कि ये फुडर एक टाइप से बुलेट है, सामने कोई भी जानवर आ जाएगा या दानव आ जाएगा तो आप उसे कायम चूड़ से नहीं मारोगे तो भाई पेट सफा से मार दोगे। काम अपना इस टाइप का है कि कुछ छोटे छोटे से बुलेट्स हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछ ले उन्हें कैसे यूज करें। तो एंशिएंट इंडिया में अगर बात करें तो स्टार्ट होते हैं अपने पुराणों से। इनमें एक है विष्णु पुराण, टोटल लगभग ऐसी आठ पुराण हैं। तो विष्णु पुराण में जो फॉरेस्ट है उनके बारे में डिस्क्रिप्शन दिया जाता है। मेनली नॉर्थ इंडिया है, पूरा पौराणिक काल वहीं पर रहा है, तो यहाँ पर थर्टीन टाइप के फॉरेस्ट की बात की जाती है। आपके जो नोट्स दिए गए हैं उसमें उनका थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन है कि कौन से टाइप के फॉरेस्ट कहाँ पर है। एक आध दो याद रह जाए तो ठीक है, कंटक वन है, ये वन है, याद रह जाए तो ठीक है, नहीं रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप कोई स्टेट की दे रहे हैं तो कम से कम आपके स्टेट में कौन से टाइप के फॉरेस्ट है वो जो भी नाम हो आपको वो ज़रूर याद रख लें। फिर सेकंड जो है, ऐसी तो बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं कि कहीं गौतम बुद्ध के टाइम पे क्या हुआ, अशोक के टाइम पे क्या हुआ, ऐसे फिर तो हर रूलर के अंडर चलता रहता है, सभी को पकड़ना पॉसिबल नहीं है अपने लिए। तो सेकंड रूलर जो है मौर्यन एम्पायर है, इनको देख लेते हैं। मौर्यन एम्पायर के टाइम पे क्या है, जो अपने कौटिल्य थे उनके अर्थशास्त्र जो है उसमें उन्होंने एक फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन की पूरी एक स्ट्रक्चर के बारे में डिस्क्रिप्शन मिलता है उसमें। उसमें बोला कि जो फॉरेस्ट है उसे हम लोग चार पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक पार्ट है जो राजा के लिए होगा, जो किंग है वो उसके लिए रहेगा, जिसमें किंग जो है उससे रेवेन्यू जो भी जनरेट हो रहा है वो किंग की पर्सनल यूज में हो सकता है, या किंग का कभी हंटिंग है, शिकार करने जाना है तो वो उस पार्ट में ही करेगा।
एक 25 परसेंट जो हिस्सा रहेगा फॉरेस्ट का, वो आप राज्य जो एम्पायर है उसके लिए रहेगा। ये आप एम्पायर और राजा को ऐसे सेपरेट कर सकते हैं, जैसे सपोज़ मोदी जी है या सेंट्रल गवर्नमेंट है, कैबिनेट है, आप मोदी जी को ले लो कि ये राजा है, तो एक 25 परसेंट वो है जिससे जो भी रेवेन्यू जनरेट हो रहा है उसे मोदी जी अपने पर्सनल यूज़ में ले सकते हैं। लेकिन जो रिमेनिंग 25 परसेंट है वो ये पर्सनल इनकी अथॉरिटी नहीं है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रॉपर्टी है, यानी कि राज्य की प्रॉपर्टी है और वो राज्य के लिए खर्च किया जाएगा, वो मोदी जी के लिए नहीं। तो इस टाइप से आप इन्हें सेग्रीगेट कर सकते हैं कि राज्य और राजा में थोड़ा वेरिएशन रहता है उस टाइम पे। एक पार्ट वो ब्रह्मदेय के रूप में रखते हैं जो ब्राह्मणों के दान वगैरह के लिए, और एक पार्ट जो है जो अदर सोसाइटी के लिए है। तो इस टाइप से कुछ डिवीजन मिलता है उनके में। और ये सिस्टम को मेंटेन करने के लिए वो एक, जैसे आज के टाइम पे पूरा फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, तो वहाँ पर रहता है कुप्याध्यक्ष। कुप्य जो है वो छोटा सा एरिया है, जैसे आजकल हम फॉरेस्ट जब मैनेज करते हैं तो उन्हें बीट में बांट देते हैं, कंपार्टमेंट ले लो, वैसे बीट लेवल पे होता है एडमिनिस्ट्रेशन। तो उसी टाइम पे एक अधिकारी होता था कुप्याध्यक्ष, यानी कि एक कूप या एक एरिया का हेड। तो ये कुप्याध्यक्ष है, ये पूरा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का हेड हुआ करता था और छोटे-छोटे से जो एरिया थे उन्हें कूप बोला जाता था। और ये कुप्याध्यक्ष है जो फॉरेस्ट गार्ड या जो वनपाल है, ये टर्म आज भी हम लोग यूज़ करते हैं, इनकी हेल्प से अपने फॉरेस्ट को एडमिनिस्ट्रेट करता था। इसके बाद फिर बहुत सारे रूलर आते हैं, ज़्यादा कुछ डिस्क्रिप्शन है नहीं। गुप्ता पीरियड में केवल इतना है कि ये जो अपना उज्जैन वाला, अवंती वाला रीजन है, यहाँ पर रूल किया है इन्होंने। तो इस टाइम पे इन्होंने सेंट्रल एरिया में जो ब्रह्मदेय के नाम से काफ़ी ज़मीन है जो ब्राह्मणों को दी, जिससे एग्रीकल्चर का जो है इस एरिया में एक्सपेंशन होता है। और ऑब्वियसली एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन हो रहा है तो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट को काट करके कर रहे हैं। तो बस ये एक टाइप से ये थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मिल जाएगा आपको। फिर मेडिवल में आते हैं तो मेडिवल में ऐसी कोई खास कोई ऐसा अचीवमेंट या डिपार्टमेंट फॉरेस्ट गवर्नेंस से कोई रिलेटेड है नहीं। बस जब ये इस्लामिक रूल जैसे ही स्टार्ट हो जाते हैं तो सोसाइटी में फिर वो समस्याएँ आती हैं, तो फिर लोग जंगलों की तरफ भागते हैं। तो एक टाइप से बोल सकते हैं कि बहुत सारी कम्युनिटी जो है वो फॉरेस्ट की तरफ मूव करेगी, डीप फॉरेस्ट एरिया में कल्टीवेशन वाली एक्टिविटी चलेगी। तो कहीं ना कहीं ये डिफॉरेस्टेशन को प्रमोट कर रही है। लेकिन फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो अपना मेन ऑब्जेक्टिव है कि फॉरेस्ट को कैसे एडमिनिस्टर्ड किया जा रहा है, उसके बारे में कुछ खास जानकारी है नहीं। तो जो जानकारी मिलती है वो अपने लिए मौर्य में ठीक ठाक थोड़ी बहुत मिल जाती है। रिमेनिंग शुरुआत होती है अपनी कंपनी रूल के द्वारा।
कंपनी में क्या होता है, सबसे पहले जो मद्रास गवर्नमेंट है, आपको पता है कि गवर्नमेंट उस टाइम पे अपने इंडिया में तीन जगह इनकी तीन कॉलोनी हुआ करती थी, एक मद्रास है, दूसरी बॉम्बे है और इधर कोलकाता है। कोलकाता वाले कुछ खास करते नहीं थे, इनका तो रोल लगभग बहुत बाद में शुरू हुआ। स्टार्टिंग में जो मद्रास गवर्नमेंट है वो क्या करती है, कैप्टन वाटसन को एज ए कंजर्वेटर अपॉइंट कर देती है। होता क्या है कि ये जो ट्रावनकोर केरला वाला जो एरिया है, मद्रास प्रेसिडेंसी के अंडर ये वाला एरिया अंडर आ जाता है इनका। जो मैसूर वगैरह है जब वो फॉल हो जाता है तो इनके पास वो एरिया आ जाता है। वहाँ पर मिलता है इन्हें वैल्यूएबल टिम्बर, मेनली टीक की है, बड़े पेड़ थे, नेचुरल वेजिटेशन थी। अब यहाँ कंजर्वेटरशिप का पर्पज़ ये था कि जो वहाँ के टीक है उसे लोकल रूलर भी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, रूलर के साथ ग्रामीण लोग हैं वो भी यूज कर रहे हैं। तो इनका पर्पज़ था कि नहीं भाई ये टीक है वो हमारी प्रॉपर्टी है, इसे केवल हम ही यूज करेंगे। तो यहाँ पर जो कंजर्वेटरशिप जो स्टार्ट करते हैं ये, इसमें ये एक टाइप से टिम्बर का काटना, उसका ट्रांसपोर्टेशन सब कुछ बैन कर देते हैं, उसे पूरा लाइसेंसी सिस्टम कर देते हैं। आप ना टिम्बर का ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं बिना लाइसेंस के, ना बेच सकते हैं, ना कट कर सकते हैं। तो ये यहाँ से मद्रास गवर्नमेंट शुरू करती है। बाद में बीच में कॉन्फ्लिक्ट आते हैं रूलर के साथ, तो लास्ट में आके उन 1823 के आसपास इसे फिर कंजर्वेटरशिप जो है वो ख़त्म कर दी जाती है। बाद में फिर डेवलपमेंट चलता रहेगा। लेकिन ये जो टीक था मालाबार रीजन में, केरला वाले में, जिसमें ये कंजर्वेटरशिप पहले सबसे पहले स्टेबलाइज की गई थी, धीरे धीरे ब्रिटिश को ये समझ में आने लगा कि उनकी जो टोटल मार्केट स्ट्रेंथ है वो कहीं ना कहीं मैरीटाइम इकोनॉमी पे बेस्ड है, और उसके लिए आपको चाहिए शिप। जितने बड़े बड़े शिप उतना बेहतर आप मार्केट कर पाएंगे, ग्लोबल मार्केट में टिक पाएंगे। और शिप उस टाइम पे जो बनाए जाते थे वो ओक जो है क्वेरकस, उसकी लकड़ी से बनाए जाते थे। अब यूरोप में दिक्कत ये थी कि यूरोप तो बड़ा एरिया है, जैसे जर्मनी है उसके पास काफ़ी बड़ा एरिया है, तो वो लोग कंटिन्यूस ओक की प्लांटेशन करने में लगे थे। लेकिन ब्रिटिश के साथ दिक्कत थी कि अगर ये प्लांटेशन करेंगे ओक के लिए तो फिर खाएंगे क्या, इस प्लांटेशन कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर लैंड पे करना पड़ेगा। तो एक लेवल से ज़्यादा ये प्लांटेशन कर नहीं सकते थे अपनी रिक्वायरमेंट के लिए। तो फिर कोई अल्टरनेटिव खोजना शुरू किया, तो उसमें एक मिल गया टीक अपना। तो टीक का शिप बिल्डिंग में अच्छा खासा यूज है। तो जो अपने म्यांमार के साथ जो इनके वार चलते हैं, Burma war first, Indo Burma war first, second, third, तो पूरा टीक के ऊपर रहता है।
उसी के हिसाब से फिर यहाँ कोनोली जो है, ये उस टाइम पे मालाबार का कलेक्टर हुआ करता था। तो इन्होंने एक चाथू मैनन जो इनके नीचे एक पर्सन काम करेगा इंडियन, इनकी हेल्प से वहाँ जो एक एरिया है नीलांबुर, वहाँ पर टीक की प्लांटेशन की है। नीलगिरी रेंज में केरला की साइड जो पहाड़ियाँ हैं वहीं पर फुटहिल में है, नीलगिरी फुटहिल में। तो ये 1842 में इन्होंने इस टाइप की प्लांटेशन करी। थोड़ा बहुत याद रह जाए तो ठीक है, जस्ट एक रिव्यू लेके चलना है कि हाँ भाई ऐसा कुछ हुआ है, काम चलाओ, एक बेसिक रहे जिससे अगर कभी लिखना पड़ा तो हम लोग काम चला लें। बाद में 83 में एक कैंपबेल भाई साहब थे, घंटा बेल, इन्होंने क्या किया, जो मद्रास में उस टाइम पे जो चेन्नई वाला रीजन है वहीं पे इन्होंने अपने जो फोर्ट था इनका, मुझे भी याद नहीं है फोर्ट विलियम है कौन सा है, उसी के आसपास इन्होंने प्लांटेशन की, वेलिंगटन बोलते थे वहाँ, यूकेलिप्टस पिन्नाटा, यूकेलिप्टस की इन्होंने प्लांटेशन की। और यहाँ पर हम मानते हैं इसे प्लांटेशन को कि इंडिया में प्लांटेशन Forestry की जो स्टार्टिंग है वो यहाँ से हुई, क्योंकि इसके बाद जब एक बार प्लांटेशन होते हैं तो ये एक्साइटेड हो जाते हैं, फिर जगह जगह प्लांटेशन करना शुरू कर देंगे। बाद में और भी लोग आते हैं, गिब्सन वगैरह आते हैं, क्योंकि जैसे इन्हें, इन्होंने एक बार कंजर्वेटरशिप स्टार्ट की थी, उसका इन्हें जब बैक मिला तो फिर ये सुधर गया, फिर इन्हें एकदम स्टार्ट नहीं किया। तो फिर बाद में आए मद्रा, ये अपने बॉम्बे प्रेसिडेंसी वाले, इन्होंने इस टाइप से यहाँ गिब्सन वगैरह है उनको खड़ा कर दिया, भाई ये पुलिस वाले थे, तुम भी देख लो ये टिम्बर इम्बर आजकल जा रहा है, उसको रेगुलेट करने लगो, क्योंकि पुलिस वाले आसानी से कर सकते हैं। तो इस टाइप से फिर गिब्सन जो है उन्हें कंजर्वेटरशिप मिल गई, बाद में और आए हैं, तो ये चलते रहेंगे, इतना ज़्यादा डिटेल नहीं जाना है। इंडिया में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की या फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जो प्रॉपर फाउंडेशन है वो होती है जब अपना रिवॉल्ट हो जाता है 1857 का। तो रिवॉल्ट के टाइम पे क्या है कि जब भी किसी के अगेंस्ट जो ब्रिटिश थे इन्होंने एक्शन लिया, वो जंगल में भाग गया। अब जंगल में जो पेड़ हैं वो तो इनके लिए वैल्यूएबल थे, अगर मैं ब्रिटिश को डायरेक्ट हार्म नहीं पहुंचा सकता तो जो रिसोर्सेज जिन्हें वो एक्सप्लॉइट करते हैं उनमें आग लगा दूँगा। तो जंगल में वैल्यूएबल जो स्टेट टिम्बर है, बड़े-बड़े टीक के पेड़ हैं, उनमें आग लगा दी, जिससे इनको बड़ा लॉस हुआ। तो वहाँ पर इन्हें समझ में आया कि नहीं, हमें एक प्रॉपर स्ट्रक्चर की ज़रूरत है, प्रॉपर फ्रेमवर्क की ज़रूरत है। दूसरा, इंटरनेशनल मार्केट में भी काफ़ी चीज़ें बदल गई थी, कॉम्पिटिटर आ गए थे नए, जर्मनी जैसे लोग थे, जर्मनी जैसी कंट्री जो काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देने लगी थी। तो उसके लिए इन्होंने फिर एक सीधा सा मतलब निकला कि आपको फॉरेस्ट को एक और बेहतर तरीके से एक्सप्लॉइट करना पड़ेगा और उसके लिए आपको एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आते हैं अपने ब्रांडिस भाई साहब।
ये जो डलहौजी था उसके कोई रिलेशन में थे, ये भी जर्मनी में ही थे, जर्मन थे ये। आप ऐसे सिंपल वे में समझ सकते हैं कि Forestry की जो भी मदर फादर है, जो भी स्टार्टिंग वर्क किया गया पूरा जर्मनी में किया गया है। बॉटनी के भी स्टार्टिंग के जो वर्क है पूरे जर्मन ने किया है, ब्रिटिश वगैरह इनका कोई रोल था नहीं, खाली पीली की फोकट में फेंकते रहते हैं ये लोग। तो ये थे उस टाइम पे, इन्हें बुलाया गया। ये उस टाइम पे ये थे बर्मा में, ये स्टार्टिंग में आ गए थे डलहौजी की कुछ फैमिली रिलेशनशिप में थे, तो इनसे बोल दिया गया, तो जो जुगाड़ हो गई कि भाई चलो ठीक है, आप पेरू है, पेरू बोलते थे म्यांमार का एक रीजन था, वहाँ पर आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। तो जब इन्होंने वहाँ पर एज ए जो भी है कोई पोस्ट है पर्टिकुलर, नाम याद नहीं आएगा मुझे अभी, तो उस पोस्ट पे ये अपॉइंट कर लेते हैं। वहाँ पर म्यांमार में क्या है, इनके अंडर एक पर्सन और रहता है, तो ऑब्वियसली इनका पर्पज़ था कि वहाँ जंगल को एक्सप्लॉइट करना। तो जब ये एक्सप्लॉइट कर रहे थे तो लोकल के साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुए। तो कॉन्फ्लिक्ट का रिजल्ट ये हुआ कि कुछ अल्टरनेटिव निकाला जाए। तो वो लोकल से ये बोल दिया गया कि एक काम करते हैं, ये एरिया खाली है जहाँ तुम खेतीबाड़ी करते हो, हम लोग मिलके हम पेड़ लगाएंगे, तुम वहाँ खेती करना बीच के स्पेस में। तो इस टाइप से एक टर्म आता है तुंग्या। तो वो तुंग्या शब्द है, जब ये म्यांमार में थे तभी वो इवॉल्व हुआ वो पूरा का पूरा टर्म। तो जब ये यहाँ इंडिया में आते हैं तो वो तुंग्या जो प्लांटेशन है वो भी ये यहीं पे लेके आए। तो एक टाइप से जब ब्रांडिस है स्टार्टिंग में, जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ये अपना रिवॉल्ट हो जाता है, रिवॉल्ट के बाद गवर्नर जनरल बनते हैं लॉरेंस। आप ऐसे समझ लो, लॉ है, L A W, Law. Lawrence होता है उस टाइम पे गवर्नर जनरल, जो बोलता है कि भाई हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को एक प्रॉपर फ्रेमवर्क में लेके आना है। तो ले आने के लिए आपको एक ऐसे आदमी की ज़रूरत है जिसे Forestry की समझ हो और एडमिनिस्ट्रेशन की थोड़ी बहुत समझ हो। तो वो ब्रांडिस को वहाँ से उठा के ले आते हैं और इन्हें अपॉइंट कर दिया जाता है इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट। तो एक टाइप से ये पहले आईजीएफ बन जाते हैं। अब इन्हें एक टाइप से ये बोल दिया कि भाई ये एम्पायर है और इसके तुम राजा हो। अब ये राजा तो बन गया, लेकिन एम्पायर तो खड़ा करना पड़ेगा इसे। तो इसे चाहिए क्या? पहले चाहिए इसे अपना जो डिपार्टमेंट है उसे एक प्रॉपर फ्रेमवर्क देने की ज़रूरत है। और अगर फ्रेमवर्क दे भी दिया, एक पूरा फॉरेस्ट सर्विस खड़ी भी कर दी, तो फिर कोई किसी कैसे मानेगा, कौन किसे ऑर्डर दे सकता है, उसके लिए फिर एक एक्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस टाइप से इनके दो मेन रोल रहे। फर्स्ट, जब इन्हें आईजीएफ बना दिया गया तो इन्होंने भाई लॉरेंस की मदद ली और इन्होंने 1965 में सबसे पहले एक एक्ट पास करवाया गया, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट।
इस एक्ट में आईजीएफ को कुछ पावर्स दी गई कि आईजीएफ क्या क्या कर सकता है। उस टाइम पे फिर इन्होंने फॉरेस्ट में दो सर्विस है, जैसे आप अभी यूपी, अगर यूपी या उत्तराखंड से हैं तो आप वहाँ देखेंगे लोअर पीसीएस, अपर पीएस, पीसीएस, इस टाइप से दो एग्ज़ाम होते हैं। एमपी में आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। वैसे ही इन्होंने अपर सर्विस और लोअर सर्विस के नाम से दो सर्विसेज निकाली हैं। अपर में जैसे कि केवल ब्रिटिश देंगे, लोअर में ये, ये लोग आ सकते हैं। आप ऐसे समझ लो कि नीचे फॉरेस्ट गार्ड है, रेंजर है, इस टाइप की जो है इन्हें लोअर में डाल दिया गया। एसीएफ और थोड़ा आईएफएस लेवल के जो अधिकारी हैं इनको अपर फॉरेस्ट सर्विस में डाल दिया गया है। तो ऐसी इन्होंने फॉरेस्ट सर्विस स्टेबलाइज की और ये इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के थ्रू उन्हें एक प्रॉपर फ्रेमवर्क में लेके आए। तो पहला एक्ट ले आना, दूसरा एक्ट जब आपको आ जाएगा तभी तो इन्हें पावर मिलेगी जिससे ये जो अपनी फॉरेस्ट सर्विसेज है उन्हें स्टार्ट कर पाए। तो इन्होंने उसके दो साल बाद ये फॉरेस्ट सर्विस लेके आए। सर्विस दो साल क्यों लगे? क्योंकि पहले जब एक्ट आया इन्हें पावर मिली तो जो इनके पास कंटेम्प्रेरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट था उसे ऑर्गेनाइज करने में, सिस्टमेटिक करने में टाइम लगा। सर्विस स्टार्ट हो गई तो एक टाइप से बोल सकते हैं कि फाउंडेशन ऑफ फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर हुई। काफ़ी रिसर्च वर्क भी किया, मीन्स कुछ बुक्स वगैरह है। आप स्टार्टिंग में आप ही हो, जो कुछ लिख दोगे वही प्राइमरी बुक है, तो कुछ दो चार बुक याद रख लेना। Forest flora of north west central India, forest flora of north west and central India, या फॉरेस्ट एंटोमोलॉजी है, इंडियन ट्रीज, ये बुक काफ़ी फेमस है इनकी, इंडियन ट्रीज के नाम से। तो ऐसी दो तीन बुक है। ये इतनी सारी बकवास क्यों पढ़ाई है? जैसे हिस्ट्री में क्वेश्चन आया था कि लॉर्ड डलहौजी उसे मॉडर्न इंडियन जो फ्रेमवर्क है उसका फादर माना जाना चाहिए कि नहीं। अगर ऐसा आप कोई क्वेश्चन यहाँ टपक आता है कि भाई जो अपने ब्रांडिस भाई साहब हैं, आज के जो मॉडर्न जो फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसके फादर है, फाउंडर है, या यही सब कुछ है उसके, तो आप कुछ इस टाइप से इनके लिख सकते हो कि हाँ भाई इस आदमी ने तीन चार चीज़ें की, तो कुछ आसान हो जाता है हम लोगों को लिखने के लिए। इन्हें वैसे फादर ऑफ इंडियन Forestry भी बोलते हैं। बाद में चलता रहता है। आपको पता है कि पंजाब अनेक्स कर लिया गया था, तो वहाँ पर रेलवे लाइन का काम चल रहा था, जिसमें ये अपने हड़प्पा की खुदाई वाला इनिशिएट हुआ। उसी टाइम पे ये चंगा मंगा फ्यूल वुड प्लांटेशन जो है ये थोड़ा फेमस है, इसलिए बता रहा हूँ केवल नाम थोड़ा सुनने में अच्छा लगता है तो देख लेते हैं। केवल इतना है कि वहाँ पर ये रेलवे लाइन डाल रहे थे, तो अब रेलवे लाइन में लोग हैं, गैस सिलेंडर तो थे नहीं, तो आपको खाना बनाने के लिए फ्यूल वुड चाहिए, तो रेलवे ट्रैक के पास में एक जगह इन्होंने लंबी चौड़ी प्लांटेशन कर दी जिससे फ्यूल की सप्लाई हो सके।
और उस फ्यूल की सप्लाई जिस एरिया में मीन्स जो प्लांटेशन है, बाद में वहाँ पर क्या है, जो लोकल डकैत रहते हैं, तो चंगा मंगा दो डकैत थे वो उस एरिया में छुपने लगे थे, तो उन्हीं के नाम से फेमस हो गया है वो एरिया। तो चंगा मंगा फ्यूल वुड प्लांटेशन जो आजकल पंजाब में है। कब बनी कोई खास ज़्यादा मतलब है नहीं आपके लिए। सेकंड खासकर फॉरेस्ट एजुकेशन का एंगल आए तो वो आता है अपना फॉरेस्ट स्कूल एट देहरादून। 1878 में बैली थे जो फर्स्ट डायरेक्टर बने। आपको नहीं आता है तो पानी की बोतल जो आती है बैली की, ऐसे कुछ याद रख ले। यहाँ पर एजुकेशन वाला मुद्दा स्टार्ट होता है। अब ये बोल सकते हो कि ये कैसे शुरू हुआ, क्योंकि जब एडमिनिस्ट्रेशन खड़ा कर दिया आपने तो वही फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में कुछ तो ट्रेनिंग देनी पड़ेगी कि कैसे काम करना है। तो पहले ऐसी काम चल रहा था, तो ये स्कूल जब बनाया गया तो लगा कि हाँ भाई कुछ हो सकता है, देहरादून में बना था इसे। जो एक्ट था 1865 का, 78 में उस एक्ट में भी अमेंडमेंट हुआ था, वो एक टाइप से पूरा पूरा एक्ट बदल दिया गया, अपडेट किया गया उसे, क्योंकि जो 15-20 साल का एक्सपीरियंस था तो उसमें बहुत सारी ज़रूरत थी, तो उसे किया गया। तब भी ये ब्रांडिस ही थे उस टाइम पे। बाद में जब लगा कि नहीं ये स्कूल हमारा काम नहीं कर पा रहा है जो चाहिए था, तो फिर इन्होंने जो इंडियन फॉरेस्ट ऑफिसर जो थी, इनकी रिक्रूटमेंट जो हो रही थी, उनको फिर कूपर हिल इंग्लैंड में ट्रेनिंग के लिए भेजना शुरू कर दिया। वैसे भी ज़्यादातर तो वो वही थे इंग्लिश के, तो वहीं पर ट्रेनिंग करते थे, वहीं पे एग्ज़ाम हो गया, काम हो गया इनका। अपने लिए एक्ट का मुद्दा आता है कि अगर इंडियन फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन कब से शुरू हुआ, तो अपना आईजीएफ के टाइम से, ब्रांडिस के टाइम से शुरू हो गया। फॉरेस्ट पॉलिसी का जब एंगल आ जाए तो यहाँ समस्या शुरू होती है। तो 1892 में आते हैं वॉल्कर का रोल। इशू क्या है, जैसे ये ब्रिटिश रूल रहता है तो 18 जो अपना नाइनटीन सेंचुरी रहेगी, 1800 जब शुरू होता है, ये इतना एक्सप्लॉयटेशन चलता है कि जैसे जैसे 18 या नाइनटीन सेंचुरी का जो एंड आता है 1870 80, ये वो पीरियड आता है कि जहाँ अगले मीन्स हर 5-10 साल में देश के किसी न किसी एरिया में फेमाइन पड़ने लगते हैं। और फेमाइन पड़े कहीं 5 मिलियन ख़त्म हो गए, कहीं कहीं 15 मिलियन ख़त्म हो गए, कहीं 20 मिलियन गए। तो इन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि करें क्या। आपने पहले ही उस टाइम पे जो पढ़े होंगे 1878 का जो वर्नाकुलर एक्ट है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है, ये सारी चीज़ें आप लोग मॉडर्न इंडिया में पहले डिस्कस कर चुके होंगे। तो वो जो समस्याएँ थी कि भाई ये फेमाइन इतने ज़्यादा क्यों आ रहे हैं, उसके लिए फिर इन्होंने वॉल्कर को बुलाया, ये फिर, फिर से यही जर्मन है, उसे बुला लिया कि भाई देख ले, समझ में नहीं आ रहा ये चल क्या रहा है, मैं अपनी समस्याएँ देखूँ या यहाँ फेमाइन वाले देखें। तो ये वहाँ एक साल काम करता है और एक साल बाद एक अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है। रिपोर्ट का नाम रहता है इम्प्रूवमेंट ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर। इन्होंने ये जो काम दिया था ना, वो यही दिया था कि भाई आखिर हमारी ये इंडियन एग्रीकल्चर है, ये फेल क्यों हो रही है बार बार, जिससे ये बार बार फेमाइन आ रहा है। जब ये रिपोर्ट देते हैं तो उसमें बोलते हैं कि भाई आपने क्या किया है कि जो ऐसे एरिया जिन्हें कंजर्व करने की ज़रूरत थी उन्हें भी आपने काट दिया, वहाँ पर भी एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन कर दिया, जिससे वहाँ से जो न्यूट्रिएंट आ रहे थे रन ऑफ के साथ नीचे वाले एरिया में वो नहीं आ पा रहे हैं, तो नीचे के जो प्लेन्स थे उनकी प्रोडक्टिविटी फार्म की है वो गिर गई। दूसरा, ऊपर से जो रन ऑफ जो होता था पानी का, यानी कि कुल मिला के वाटर सेट जो है पूरा डिस्टर्ब हुआ। ऊपर से जो रन ऑफ आता था वो साल भर बहता रहता था, क्योंकि पेड़ जो है वो आपस में एक लोकल स्टोरेज बना लेते थे पानी का, क्योंकि जो पानी ज़मीन में गया उसे ये वापस एटमॉस्फेयर में पंप कर देंगे। तो जो लोकल स्टोरेज है उसे साल भर रिवर चलती रहती थी। अब क्या हो रहा है कि एक साथ जैसी बारिश हुई, पूरा पूरा पानी अगले पाँच दस दिन में ड्रेन आउट हो गया। तो इसकी वजह से न्यूट्रिएंट भी नहीं मिल पा रहा है और फ्लडिंग की समस्या आ रही है। तो उससे इनकी थोड़ी बुद्धि खुली और ये 1894 में एक पॉलिसी लेके आए जिसे बोलते हैं इंडिया की first forest policy, first national forest policy. बाद में फॉरेस्ट पॉलिसी की यहाँ से शुरू हो गई। वाइल्ड लाइफ के लिए इसमें 1898 के मतलब ये नाइनटीन सेंचुरी एंड होते होते एक वेदांत थंगल को फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना देते हैं। जब ट्वेंटी सेंचुरी स्टार्ट होती है तो यहाँ पर एजुकेशन वाला मुद्दा खड़ा हो जाता है वर्ल्ड में। तो उस टाइम पे ये 1906 में इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो आज एफआरआई है उसकी स्थापना करते हैं। यहाँ पर पहले से ही फॉरेस्ट स्कूल था, फॉरेस्ट स्कूल एक साइड में रह गया, उस एरिया को, स्कूल के बगल के एरिया को साफ करके वहाँ पर ये एफआरआई की बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर देते हैं और ये लगभग 26 में जाके कहीं बन पाती है, लगभग पंद्रह बीस बीस साल के आसपास लग गए थे इसे बनने में। बाद में 1927 में फिर से एक्ट आता है। ये 1927 का एक्ट क्यों आया? क्योंकि 1914 से अपना रहा 18 तक first world war. First world war में हम लोगों ने फिर इन्हें इनकी औकात दिखा दी, तो फिर इन्होंने बोला भाई माई बाप आराम से टिम्बर यूज़ करने दो, हम जो अपने फॉरेस्ट एक्ट है उनमें सुधार करेंगे और आपको भी हिस्सेदारी देंगे। तो फिर इन्होंने 27 में फिर से फॉरेस्ट एक्ट लेके आए। ये एक टाइप से काफ़ी अपडेट हो चुका पिछले लगभग पिछले 60-70 साल का इनके पास एक्सपीरियंस था और काफ़ी ब्रॉड है। ये इतना ब्रॉड है कि आज भी हम लोग अपने जो इंडियन फॉरेस्ट को है वो इसी फॉरेस्ट के अंडर रूल करते हैं। ये फॉरेस्ट अभी तक यही चल रहा है। 1980 में एक आया था फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, बट ये एक्ट केवल दो पेज का है, पाँच सेक्शन है इसमें, तो इसमें कुछ भी नहीं है, बस एक फॉरेस्ट का डाइवर्जन है, केवल उसको ब्लॉक किया गया, अदरवाइज यही चल रहा है। अब इसमें भी कुछ समस्या है फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन की, ना आगे हम लोग देखेंगे फॉरेस्ट लेजिस्लेशन वाले पार्ट में, क्योंकि वहाँ पर हमारे लिए जो कंटेम्प्रेरी क्वेश्चन है Forestry के, वहाँ ये रोल प्ले करता है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है जो अभी करंट के जो चैलेंजेस है उन्हें ये टैकल नहीं कर पा रहे हैं। फॉरेस्ट सिस्टम को या फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन को हमें एम्पावर करने की ज़रूरत है, तो वहाँ इस एक्ट में अमेंडमेंट की ज़रूरत है। 2018 में गवर्नमेंट लेके भी आई थी, लेकिन उसे फिर इतना बैक मिल गया, इतना ज़्यादा सोशल मीन्स जो न्यूज़पेपर है इतना क्रिटिसाइज इतना कर दिया कि फिर वो फिर वापस ले लिया गया। तो इसे सुधारने की ज़रूरत है। यहाँ पर फिर 36 में फर्स्ट नेशनल पार्क बना गया, आपको पता है कॉर्बेट नेशनल पार्क वाला। इस टाइप से हम लोग क्या देख सकते हैं कि हमने एंशिएंट इंडिया से शुरू किया, मिडिवल का पार्ट समझ लिया, जो कंपनी रूल था उसे भी देख लिया, फिर क्राउन रूल है वो भी देख चुके हैं यहाँ तक। अब अपना आ जाएगा देश की आज़ादी वाला मुद्दा। यहाँ से आपको जो पढ़ना है वो इस हिसाब से देखना है कि फाइव ईयर प्लान के अंदर क्या क्या हो रहा है। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, सेकंड में क्या हुआ। आपको एक टाइप से ऐसा बोला जा सकता है कि five year, first five year plan में पाँच हज़ार करोड़ का बजट था, इसमें इतना, या हज़ार करोड़ बजट, दो हज़ार करोड़ बजट, ये समझ में आता नहीं है, याद भी नहीं रहता। तो कुछ बेसिक बेसिक जो चीज़ है उन्हें देख लेते हैं। जैसे नाइनटीन फिफ्टी जो अपना फर्स्ट फाइव ईयर प्लान की शुरुआत थी, उस टाइम पे अपने उस टाइम के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे के एम मुंशी, इन्होंने एक फेस्टिवल शुरू किया था, festival of tree plantation, Van Mahotsav. अब इन्होंने क्यों किया? क्योंकि भाई Forestry जो है वो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की एक विंग हुआ करती थी, ऐसे समझ लो कि उसकी एक डिपार्टमेंट था एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर, और ये भोपाल गैस ट्रेजेडी के लगभग दो साल बाद तक वहीं पर था, मतलब सेपरेट मिनिस्ट्री नहीं हुआ करती थी। तो जो भी करेंगे Forestry के नाम पे वो यही करेंगे। आपने अभी भी कभी भी पढ़ा होगा कि F A O, food and agriculture organisation, global level पे Forestry के फील्ड में जो भी काम करता है वो यही करता है एफ ए ओ।
एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, काम Forestry के करता है, क्योंकि एग्रीकल्चर के अंडर ही Forestry कंसीडर करके लंबे टाइम से चल रहा है। तो इन्होंने किया कि भाई मानसून आता है उस टाइम पे हम पेड़ पेड़ लगाने खिलेंगे। फिर उसके इन्होंने लंबे चौड़े ऑब्जेक्टिव दे दिए हैं कि हम फ्यूल प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, ये बढ़ाएंगे, वो बढ़ाएंगे, इसके ये फ़ायदे हैं, वो फ़ायदे हैं। कॉमन सी स्लाइड है, पढ़ लोगे बिल्कुल आपको इजीली समझ में आ जाता है। फिर आता है अपना ये फाइव ईयर प्लान आ गया है, यहाँ से 1951 में आता है। मैंने एक साथ कर दिया फर्स्ट और सेकंड फाइव ईयर प्लान को कि इसमें क्या हुआ। सेपरेट जस्ट पर्पज यही है कि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ का आपको अगर सिंपल पूछ लिया है कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, सेकंड में आपको फाइव ईयर प्लान के अंडर क्या Forestry का डेवलपमेंट हुआ, तो आप दो दो तीन तीन पॉइंट लिख करके काम चला सकते हो। सेग्रीगेट फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को करने का पर्पज है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जिन्हें पूछा कि वाइल्ड लाइफ जो है कंजर्वेशन में activity during different five year plans, तो फिर क्या करो, तो कम से कम वाइल्ड लाइफ वाइल्ड लाइफ दो चार ध्यान रखोगे। एक फाइव ईयर प्लान में ये हुआ, इसके अंदर ये हुआ, एक एक लाइन भी एक एक पॉइंट भी लिख दिया तब भी आपका एक पेज बढ़ जाता है। Forestry में क्या हुआ भाई, यहाँ पर देश आज़ाद हुआ तो 1952 में सेकंड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी लेके आ गया। उसके अंदर फिर कुछ टारगेट है, क्या है, लंबे चौड़े अभी नहीं देखना, हम आगे जाके इतना डिटेल में पढ़ेंगे कि आपकी नॉर्मल सी चीज़ें याद हो जाती हैं कि देश की 33% एरिया में जो टोटल जियोग्राफिकल एरिया उसका 33% में हमें फॉरेस्ट करना चाहिए। यहाँ पर 1952 में Indian board of wild life बना, जिसे बाद में अटल जी की गवर्नमेंट ने national board of wild life से रिप्लेस कर दिया। ये जस्ट ऐसी टेम्परेरी ऑर्गेनाइजेशन था, ये वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंडर डाल दिया, यानी कि ये स्टैट्यूटरी है, इसका चेयरमैन प्रधानमंत्री होता है या मिनिस्टर हुआ करता था। 1960 में जो एनिमल है उनको कैसे, एनिमल क्रुएल्टी एक्ट है, आप एनिमल को ऐसे ही खुले में हंटिंग नहीं कर सकते हैं, एनिमल के भी कुछ राइट्स हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दे दी गई। इकसठ ये है, थर्ड प्लान आता है, इसमें अपने लिए मतलब का आता है केवल पिस्फर। जो आज फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है वो स्टार्टिंग में एक सेंटर बनाया गया था 1965 में देहरादून में, जिससे कि जो इंटरनेशनल एजेंसीज है जैसे कि एफएओ है, यूएनओ है, इनके लिए देश का फॉरेस्ट से रिलेटेड डाटा जो है वो मिलता रहे ना। इसी को फिर बाद में 81 में फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो पिस्फर का है, यहाँ टेंशन नहीं लेना, अपन ये सारी चीज़ें बहुत डिटेल में आगे देखेंगे।
फिर 66 से 69 के बीच में आए थे भाई एनुअल प्लान, तो इसमें ये चैंपियन एंड सेथ है जिन्होंने फॉरेस्ट टाइप्स का क्लासिफिकेशन दिया था। जैक वेस्टोबी उस टाइम पे एक नाइन्थ नंबर की कॉमनवेल्थ की मीटिंग थी, दिल्ली में हुआ। तो यहाँ जैक वेस्टोबी है, ये सोशल Forestry को ऊपर इन्होंने लंबी चौड़ी स्पीच दे दी। सोशल Forestry टर्म इन्होंने फर्स्ट टाइम यही यूज़ किया था, तो बस ये मतलब का था यहाँ। फिर फोर्थ प्लान आता है, इसमें नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर अपनी रिपोर्ट देगा, उसमें रिपोर्ट में सोशल Forestry जो है उसके डिवीजन करेगा, जैसे हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके थे Forestry के टाइप जो पढ़े थे, तो उसमें सोशल Forestry थी, वहाँ पढ़ा था कि नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर के हिसाब से क्या है। वाइल्ड लाइफ के एंगल पे यहाँ पर आपको ये पता होगा इंटरनेशनल लेवल पे एक ह्यूमन इन्वायरमेंट कॉन्फ्रेंस हुई थी स्टॉकहोम में, तो वहाँ से इंदिरा गांधी जी आई तो यहाँ दे दनादन मचा दी, ये एक्ट वो एक्ट, ये प्रोजेक्ट वो प्रोजेक्ट। जैसे प्रोजेक्ट हंगुल आ गया, फिर लॉयन आ गया, फिर वाइल्ड लाइफ एक्ट आ गया, फिर प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हो गया। ये वाइल्ड लाइफ के एरिया में चलते रहेंगे। फिर ऐसी ट्रिवियल चलती रहेगी, उसमें मैं जस्ट सीधे शॉर्टकट में कर लेता हूँ, आप वहाँ पर जो नोट्स हैं उनमें इजीली पढ़ सकते हो, लंबी चौड़ी चीज़ें बताने का टाइम खोटी करना है। जैसे टेंथ फाइव ईयर प्लान है, इसमें क्या है, बायोडाइवर्सिटी एक्ट आया था 2003 में, जो अटल जी को बोला था, इन्होंने national board of wild life बनाया। 2005 की जो टाइगर टास्क फोर्स और एनटीसी है, इसकी स्टोरी थोड़ा बता देता हूँ जिससे मन लगा रहेगा, ज़्यादा कोई काम की है नहीं। 2005 में हुआ क्या कि wild life institute of India Dehradun में है, उसके बच्चे थे जो जैसे एमएससी होती है, तो एमएससी के लिए लास्ट में आपको एक रिसर्च वर्क करना होता है। तो ये राजस्थान के रणथंभौर में गए थे कि भाई हमें टाइगर पे ये डाटा कलेक्ट करना है। ये पाँच छः दिन वहाँ पर घूमे, इन्हें टाइगर नहीं मिला। बच्चे हैं तो है टाइगर नहीं मिलेगा तो फर्जी डाटा बना के दे दिया तो फिर थीसिस लटक जाएगी, एमएससी लटक जाएगी। तो फिर इन्होंने अपने डायरेक्टर को इन्फॉर्म कर दिया डब्ल्यू आई आई में। जब डायरेक्टर के पास पता पड़ता है कि भाई यहाँ पर तो टाइगर के लिए बहुत सारा पैसा जा रहा है टाइगर प्रोजेक्ट के अंडर, और यहाँ पर टाइगर ही नहीं है, तो फिर वो पूरे इंस्ट्रक्शन देते हैं। इंस्ट्रक्शन देते हैं तो फिर भाई यहाँ पर फिर गाड़ियाँ ले ले करके हर झाड़ को डंडे मार मार के देखा जाता है कि कहीं भाई कोई टाइगर है, कोई निकलेगा क्या। पता पड़ता है रणथंभौर में तो टाइगर ही नहीं है। नेशनल न्यूज़ बन जाती है। उस टाइम पे मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, तो पता पड़ा कि भाई हम वो नेशनल पार्क जहाँ पर डाटा में पंद्रह या पच्चीस टाइगर चल रहे हैं और यहाँ ग्राउंड पे कुछ है ही नहीं, तो उसके चक्कर में फिर ये बनाते हैं टाइगर टास्क फोर्स। एक कमेटी बनती है, वो फिर पूरे देश में जितने भी टाइगर प्रोजेक्ट के अंदर national park wild life sanctuary में जो भी एरिया चल रहे थे उन सब का रिव्यू करते हैं कि भाई ऐसा पैसा ये बीच में करप्शन में चला जाता है, टाइगर को कुछ मिल नहीं रहा। तो ये फोर्स बनाते हैं, ये पूरा इंस्पेक्शन करता है और फिर फाइनली ये अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं और बताते हैं कि भाई हमें टाइगर प्रोजेक्ट के लिए एक बॉडी की ज़रूरत है। ये बॉडी पूरी अथॉरिटी इस बॉडी को पकड़ा दी जाएगी, यही टाइगर की ट्रैकिंग करेगी, यही ये जितने भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग हैं उनसे बोलती रहेगी कि भाई तुम्हें ये करना है वो करना है, यही पूरा बजट देगी उन्हें, यही रेगुलेट करेगी। तो टोटल काम इन्हें पकड़ा दिया। ये स्टोरी रहती है इसकी। बाद में जो ट्रिवियल इन्फॉर्मेशन है वो चलती रहेंगी। यहाँ आके हम लोग एक बेसिक जो है देख सकते हैं। यहाँ पर ये सिंपल सिंपल सी टर्मिनोलॉजी है जो पूछी गई है, आप लिखने की कोशिश कर सकते हैं कि हाई फॉरेस्ट क्या है, लो फॉरेस्ट या ऑक्यूपाइज फॉरेस्ट क्या है, रिजर्व फॉरेस्ट क्या है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट क्या है। कॉमन से टर्म है जो हम लोगों ने पिछले तीन चार वीडियो में पढ़ा है, उन्हें आप लिखने की कोशिश करिए। एक दो बार पढ़ोगे तो ये थोड़ा आसान है। स्टार्टिंग में आप सिंपल क्वेश्चन करो तो टफ फिर कर सकते हैं। यहाँ फिर वो डिफरेंस रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ जैसे in many way doctor Brandes was the founder of modern Indian forestry, elaborate. तो यहाँ उस टाइप के ब्रांडिस भाई साहब के ऊपर दो चार लाइन आप लिख सकते हो। यहाँ आकर के अपना जो फर्स्ट वाला पार्ट है वो कंप्लीट हो जाता है।